अब हिंदुस्तान में रहना होगा तो आपको जय श्री राम जय श्री राम कहना होगा। आप देख रहे हैं The Activist और मैं हूं अमान। delhi के jahangirpuri में कल हनुमान जयंती पर shobha yatra निकाला गया, जिसके बाद उस बीच में हिंदू और मुस्लिम के बीच झड़प हो जाती, दो समुदाय के बीच में तनाव पैदा हो गया और जिसके बाद माहौल खराब हो गया। उस बीच बीजेपी के कुछ नेता का ऐसा कहना है कि हिंदुस्तान में रहना होगा, भारत में रहना होगा तो जय श्री राम कहना होगा। हमारे साथ राष्ट्रीय जनता दल के प्रवक्ता ejaz ahmad जी हैं। ejaz ahmad जी, अब हिंदुस्तान में रहना होगा तो आपको जय श्री राम जय श्री राम कहना होगा।
देखिए, भारतीय जनता पार्टी के लोग चाहे जितना भी नफरत फैलाने की कोशिश कर लें, ये देश मोहब्बत से चलता रहा है और चलता रहेगा।
जी। जी। जी।
इस देश को नफरत से नहीं चलाया जा सकता है और इस देश का एक एक व्यक्ति भारतीय संविधान पर यकीन करने वाला है।
जी। जी।
और भारतीय संविधान में जो व्यवस्था है कि हर धर्म के लोग एक दूसरे के साथ मिल करके अपने अपने धार्मिक आज़ादी के अनुसार पूजा पद्धति इबादत कर सकते हैं, उसमें किसी का कोई रोक नहीं है।
जी। जी।
और इस तरह की जो बातें कर रहे हैं उस पर भारतीय दंड संहिता के तहत मुकदमा करना चाहिए भारत सरकार को, delhi सरकार को, और उनको जेल की सलाखों में डालना चाहिए, क्योंकि ये लोग नफरत के सौदागर हैं और जो नफरत फैलाने वाले लोग होते हैं ना, वो देश के हमदर्द नहीं हो सकते। देश के प्रति सोच उनका नहीं है, उनका सोच कहीं ना कहीं उन ताकतों के प्रति है जो ताकतें चाहती हैं कि देश में नफरत फैले और देश को कहीं ना कहीं कमज़ोर किया जाए।
देखा जाए तो लगातार कभी राजस्थान हो, एमपी हो, आप delhi भी देख सकते हैं, बिहार में भी मुजफ्फरपुर का हाल देख सकते हैं कि वहां भी मतलब तनाव पैदा करने की कोशिश की गई और जो लोग पत्थरबाजी कर रहे थे रामनवमी पर, उनके घर के ऊपर भी बुलडोजर चलाया गया।
देखिए, पूरे देश में एक एजेंडा चल रहा है और एजेंडा चलाने वाले कुछ एक लोग ही हैं और कहीं ना कहीं जो मोहब्बत से रहने वाले लोग हैं, अमन से रहने वाले लोग हैं, उन लोगों को परेशानी और संकट में डालने का एक कुत्सित प्रयास चल रहा है, एक साजिश चल रही है।
जी। जी।
और इस साजिश से जो बाखबर लोग हैं वो कभी भी इनकी कुचक्र में नहीं फंसते हैं। लेकिन कुछ सिरफिरे लोग जो नौजवान हैं, जिनको रोज़गार नहीं है और जिनको रोज़गार मांगने के लिए कोई सोच नहीं बने, इसके लिए एक एजेंडा के तहत ऐसा एक घृणित प्रयास चल रहा है। ये प्रयास चाहे करौली का मामला हो, चाहे खरगोन का मामला हो, चाहे jahangirpuri का मामला हो, चाहे गुजरात का मामला हो या मुजफ्फरपुर के साहेबगंज का मामला हो, इस तरह के मामले हर जगह हुए हैं, रामनवमी के समय भी और बजरंग बली के जयंती के दिन भी। ये कहीं ना कहीं मुल्क की जो एकता है, अखंडता है, मुल्क के प्रति जो लोगों का सोच है, उसको कमज़ोर करने का प्रयास है। और ऐसे शक्तियाँ चूँकि मजबूत नहीं है, इसलिए बार बार प्रयास करते हैं कि मुल्क को कमज़ोर करने के लिए हम कहीं ना कहीं नौजवानों को हथियार के रूप में इस्तेमाल करें और कुछ एक नौजवान भटक करके उनके साथ हो जाते हैं, जिस कारण इस इस तरह की स्थिति इस देश में पैदा हुई है।
लेकिन वहाँ के स्थानीय
सबसे बड़ी बात यह है कि जो सरकार है, जिस तरह से मध्य प्रदेश सरकार ने बिना न्यायपालिका के आदेश के, बिना न्यायिक प्रक्रिया अपनाए हुए, जिस तरह जिस तरह से बिना नोटिस के हाँ।
जी। जी। बिना नोटिस दिए हुए।
और बिना जो सरकारी प्रक्रिया है उसको पूरा किए, हाँ। जिस तरह से वहाँ पर एक समुदाय विशेष के मकानों को बुलडोज किया गया, ये निहायत ही निंदनीय है और इसकी जितनी भी निंदा की जाए कम है। ये सरकार प्रायोजित कहीं ना कहीं एजेंडा है और सरकार चाहती है कि इस तरह के मामले पूरे देश में फैले और देश को हम सांप्रदायिकरण के आधार पर जो बंटवारे की स्थिति बना करके हम वोट हासिल करते रहे। इन लोगों का काम है सिर्फ वोट हासिल करने के लिए नफरत का पैगाम को बढ़ाना, लेकिन राष्ट्रीय जनता दल जो लालू प्रसाद जी का पैगाम रहा, मोहब्बत के सियासत और मोहब्बत से हम इस मुल्क के लोगों को जीतने का काम करेंगे और उस मुहिम को आगे बढ़ाने में तेजस्वी प्रसाद यादव लगातार लगे हुए हैं।
लेकिन मांझी जी भी मांझी जी भी ट्वीट कर कर इस चीज को कह रहे हैं कि अब वक्त आ गया है कि जब देश में हर तरह के धार्मिक जुलूस पर रोक लगाया जाए, तो मांझी जी भी कह रहे हैं।
मैं उनके इस बयान का स्वागत करता हूँ।
जी।
उन्होंने देश हित में और कहीं ना कहीं उन नफरत के सौदागरों को मजबूती से जवाब देने का काम किया है।
जी।
ये स्पष्ट करता है कि जो दलित समाज है, जो पिछड़ा समाज है, जो वंचित तबका है और जो प्रगतिशील समाज के लोग हैं, जो चाहते हैं कि मुल्क में मोहब्बत का एक जज्बा जो बना हुआ है वो और मजबूती से आगे बढ़े, वैसे मामले को इन्होंने आगे बढ़ाने का काम किया है। और एक बात तो सही कहा कि जिस यात्रा से, जिस जुलूस से मोहब्बत ख़त्म होता हो, नफ़रत बढ़ती हो, उस पर तो रोक लगनी ही चाहिए, चाहे वो किसी धर्म का मामला हो, चाहे वो किसी धर्म के द्वारा जुलूस निकालने का मामला हो।
लेकिन अब तो कुछ लोगों को लाउड स्पीकर से भी तकलीफ हो रहा है।
इस तरह के देखिए, loudspeaker से तकलीफ नहीं है, तकलीफ उनको कहीं ना कहीं उन बातों से है।
जी। जी।
वो चाहते हैं कि loudspeaker के माध्यम से हम जो है ना इस आवाज़ को कहीं ना कहीं एक धर्म विशेष के खिलाफ बनाने का काम करें और जो धर्म विशेष के खिलाफ मोहब्बत का जज्बा, भारतीयता का जज्बा इस देश के लोगों में कूट कूट करके भरा हुआ है, उसको कमज़ोर किया जाए। लेकिन शायद वो लोग भूल रहे हैं कि कुछ एक मुट्ठी भर लोग, राज ठाकरे जैसे, कपिल मिश्रा जैसे और अन्य लोग इस तरह का मुहिम चला रहे हैं। ये लोग बहुत ही कम संख्या में हैं और इनकी संख्या बढ़ नहीं रही है और ना बढ़ने वाली है। चाहे हिजाब का मामला हो, चाहे azaan का मामला हो, चाहे चाहे अन्य तरह के मामले हों, जो कहीं ना कहीं दूसरे मज़हब के लोगों को ठेस पहुंचाने का काम करता हो, ये एजेंडा के तहत काम किया जा रहा है, लेकिन इनका एजेंडा चलने वाला नहीं है।
मीट बैन का मामला
चूँकि मुल्क में मोहब्बत से रहने वालों की संख्या सबसे ज़्यादा है, पंचानवे प्रतिशत से अधिक लोग हैं, जो नफरत फैलाने वाले पाँच प्रतिशत लोग हैं, उनको करारा जवाब देते आ रहे हैं और देते रहेंगे। इसलिए ऐसे लोग सचेत हो जाएं और मोहब्बत करने वालों के साथ मोहब्बत से पेश आएं। नफरत की राजनीति इस देश में न पहले चली है, न आगे चलेगी और न ही उनका एजेंडा चलने वाला है।
चलती रहेगी।
उनका एजेंडा सिर्फ और सिर्फ एक ही है कि जब जब चुनाव का वक्त आता है, जब जब चुनावी माहौल होता है, तब तक वो धर्म के आधार पर अपना एजेंडा सेट करके कहीं ना कहीं ध्रुवीकरण की राजनीति करते हैं, सांप्रदायिकरण की राजनीति करते हैं, धर्म विशेष के खिलाफ नफरत फैलाने की राजनीति करते हैं, जो कभी ना चला है ना चलने वाला है। बोछा की जनता ने उस नफरत फैलाने वाले लोगों को जवाब दिया जो मुजफ्फरपुर के साहेबगंज में रामनवमी के दिन masjid पर भगवा फहराने का काम किए थे, और उनको करारा जवाब मिला वोट के जरिए कि नफरत की राजनीति को बिहार और देश की जनता पसंद नहीं करती।
चलिए, नफरत की राजनीति को बिहार और देश की जनता पसंद नहीं करती है। जब जब चुनाव आता है तब तब ऐसा माहौल क्रिएट करने का, ऐसा माहौल बनाने की कोशिश की जाती है, लेकिन नफरत की राजनीति ज़्यादा दिन तक नहीं चलेगी, ऐसा राष्ट्रीय जनता दल के प्रवक्ता ejaz ahmad का कहना है। वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। अगर आप हमारे फेसबुक पेज पर हैं तो लाइक करिए, अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर हैं तो सब्सक्राइब करिए। कैमरा पर्सन अभिशंकर के साथ मैं हूं अमान, धन्यवाद।